हरे कृष्णा सबको। मैंने अक्सर देखा है, अगर किसी को कोई बात समझानी हो तो एक कहानी के माध्यम से उसको समझाना बहुत आसान होता है। ये मैंने एक विकास दिव्यकीर्ति सर के वीडियो में भी सुना था और मैंने अक्सर देखा है ओशो ओशो रजनीश के व्यक्तित्व में कि जब भी वो कुछ बातें कहते थे तो उसमें अक्सर कहानियाँ वगैरह डाल दिया करते थे और कहानियों से वो चीज़ें समझाने की कोशिश करते थे। लेकिन इन सब चीज़ों को मैंने महाभारत में देखा है, तो मुझे लगता है इन लोग कहीं ना कहीं महाभारत से प्रभावित होकर ये सारी चीज़ें सीखे हैं। क्योंकि चाहे नारद जी महाराज को युधिष्ठिर को समझाना हो या धृतराष्ट्र जी को समझाना हो या विदुर समझा रहे हो युधिष्ठिर को या विदुर जी समझा रहे हो धृतराष्ट्र को या भीष्म पितामह समझाएं दुर्योधन को, सब लोग कहीं ना कहीं एक आख्यान सुनाते हैं उनको कि इस समय में ऐसे ऐसे दृष्टांत हुआ था और जिसका परिणाम ये था। तो महाभारत के तृतीय खंड में एक पर्व आता है, उलूक दूतागमनपर्व। ये उस समय का आख्यान है जिस समय दोनों पांडव और कौरव की सेनाएं आमने सामने थी, अपनी छावनी डाल दी थी युद्ध के लिए। उससे एक दिन पहले दुर्योधन कर्ण और दुशासन सुबल पुत्र शकुनी वगैरह से सलाह करके जो शकुनी का पुत्र है उलूक, उसको एकांत में बुलाकर कहता है कि उलूक, तुम सोमकों और पांडवों के पास जाओ तथा वहां पहुंचकर वासुदेव श्री कृष्ण के सामने ही उनसे मेरा यह संदेश कहो। कितने ही वर्षों से जिसका विचार चल रहा था वह संपूर्ण जगत के लिए अत्यंत भयंकर कौरव पांडवों का युद्ध अब सिर पर आ पहुंचा है। कुंती कुमार युधिष्ठिर श्री कृष्ण की सहायता पाकर भाइयों सहित गर्जना करते हुए तुमने संजय से जो आत्मश्लाघापूर्ण बातें कही थी, जिन्हें संजय ने कौरवों की सभा में बहुत बढ़ा चढ़ाकर सुनाया था, उन सबको सत्य करके दिखाने का अवसर आ गया है। तुम लोगों ने जो जो प्रतिज्ञाएं की हैं उन सबको पूर्ण करो। उलूक, तुम मेरे कहने से कुंती के ज्येष्ठ पुत्र युधिष्ठिर के सामने जाकर इस प्रकार कहना। दुर्योधन कहता है, नरेश्वर, इस विषय में तुम्हें यह उत्तम आख्यान सुना रहा हूँ जिसे नारद जी ने मेरे पिताजी से कहा था। राजन, यह प्रसिद्ध है कि किसी समय एक दुष्ट बुलाव दोनों भुजाएं ऊपर किए गंगा जी के तट पर खड़ा रहा। वह किसी के लिए भी का, किसी भी कार्य के लिए तनिक भी चेष्टा नहीं करता था। इस प्रकार समस्त देहधारियों पर विश्वास जमाने के लिए वह सभी प्राणियों से यही कहा करता था कि अब मैं मानसिक शुद्ध होकर हिंसा छोड़कर धर्माचरण कर रहा हूँ। राजन, दीर्घकाल के पश्चात धीरे धीरे पक्षियों ने उस पर विश्वास कर लिया। अब वे उस बिलाव के पास आकर उसकी भूरी भूरी प्रशंसा करने लगे।
पक्षियों को अपना आहार बनाने वाला वह बिलाव जब उन समस्त पक्षियों द्वारा अधिक आदर सत्कार पाने लगा, तब उसने यह समझ लिया कि मेरा काम बन गया और मुझे धर्मानुष्ठान का भी अभिष्ट फल प्राप्त हो गया। तदनंतर बहुत समय के पश्चात उस स्थान में चूहे भी गए। वहां जाकर उन्होंने कठोर व्रत का पालन करने वाले उस धर्मात्मा बिलाव को देखा। भारत दंभयुक्त महान कर्मों के अनुष्ठान में लगे हुए उस बिलाव को देखकर उनके मन में यह विचार उत्पन्न हुआ, हम सब लोगों के बहुत से मित्र हैं, अतः अब यह बिलाव भी हमारा मामा होकर रहे और हमारे यहाँ जो वृद्ध तथा बालक हैं उन सब की सदा रक्षा करता रहे। यह सोचकर वे सभी उस बिलाव के पास गए और इस प्रकार बोले, मामा जी, हम सब लोग आपकी कृपा से सुखपूर्वक विचरना चाहते हैं। आप ही हमारे निर्भय आश्रय हैं और आप ही हमारे परम सुहृद हैं। हम सब लोग एक साथ संगठित होकर आपकी शरण में आए हैं। आप सदा धर्म में तत्पर रहते हैं और धर्म में ही आपकी निष्ठा है। महामते, जैसे वज्रधारी इंद्र देवताओं की रक्षा करते हैं, उसी प्रकार आप हमारा संरक्षण करें। प्रजानाथ, उन संपूर्ण चूहों के द्वारा इस प्रकार कहे जाने पर मूसकों के लिए यमराज स्वरूप उस बिलाव ने उन सबको इस प्रकार उत्तर दिया, मैं तपस्या भी करूं और तुम्हारी रक्षा भी, इन दोनों कार्यों का परस्पर संबंध मुझे दिखाई नहीं देता। ये दोनों काम एक साथ नहीं चल सकते हैं। तथापि मुझे तुम लोगों के हित की बात भी अवश्य करनी चाहिए। तुम्हें भी प्रतिदिन मेरी एक आज्ञा का पालन करना होगा। मैं तपस्या करते करते बहुत थक गया हूँ और दृढ़तापूर्वक संयम नियम के पालन में लगा रहता हूँ। बहुत सोचने पर भी मुझे अपने भीतर चलने फिरने की कोई शक्ति नहीं दिखाई देती। अतः तात, तुम्हें सदा मुझे यहाँ से नदी के तट तक पहुँचाना पड़ेगा। भरत श्रेष्ठ, बहुत अच्छा कहकर चूहों ने बिलाव की आज्ञा का पालन करने के लिए हामी भर ली और वृद्ध तथा बालकों सहित अपना सारा परिवार उस बिलाव को सौंप दिया। फिर तो वह पापी और दुष्टात्मा बिलाव प्रतिदिन चूहों को खा खाकर मोटा और सुंदर होने लगा। उसके अंगों की एक एक जोड़ मजबूत हो गई। इधर चूहों की संख्या बड़े वेग से घटने लगी और वह बिलाव तेज और बल से संपन्न हो प्रतिदिन बढ़ने लगा। तब वे चूहे परस्पर मिलकर एक दूसरे से कहने लगे, क्यों जी, क्या कारण है कि मामा तो नित्य मोटा ताजा होता जा रहा है और हमारी संख्या बड़े वेग से घटती जा रही है? राजन, उन चूहों में कोई डिंडिक नाम वाला चूहा सबसे अधिक समझदार था। उसने मूसकों के उस महान समुदाय से इस प्रकार कहा, तुम सब लोग विशेषतः एक साथ नदी के तट पर जाओ, पीछे से मैं भी मामा के साथ ही वहां जाऊंगा।
तब बहुत अच्छा बहुत अच्छा कहकर उन सबने डिंडिक की बड़ी प्रशंसा की और यथोचित रूप से उसके सार्थक वचनों का पालन किया। बिलाव को चूहों की जागरूकता का कुछ पता नहीं था, अतः वह डिंडिक को भी खा गया। तदनंतर एक दिन सब चूहे एक साथ मिलकर आपस में सलाह करने लगे। उनमें कोलिक नाम से प्रसिद्ध एक चूहा था, जो अपने भाई बंधुओं में सबसे बूढ़ा था। उसने सब लोगों को यथार्थ बात बताई। भाइयों, मामा को धर्माचरण की रत्ती भर भी कामना नहीं है। उसने हम जैसे लोगों को धोखा देने के लिए ही जटा बढ़ा रखी है। जो फल मूल खाने वाला है, उसकी विष्ठा में बाल नहीं होते। उसके अंग दिनों दिन हृष्ट पुष्ट होते जाते हैं और हमारा यह दल रोज रोज घटता जा रहा है। आज सात आठ दिनों से डिंडिक का भी दर्शन नहीं हो रहा है। कोलिक की यह बात सुनकर सब चूहे भाग गए और वह दुष्टात्मा बिलाव भी अपना समूह लेकर जैसे आया था वैसे चला गया। दुष्टात्मन, तुमने भी इस प्रकार बिडावल व्रत धारण कर रखा है। जैसे चूहों में बिडाल ने धर्माचरण का ढोंग रचा रखा था, उसी प्रकार तुम भी जाति भाइयों में धर्माचरी बने फिरते हो। तुम्हारी बातें तो और कुछ हैं, परंतु कर्म कुछ और ही ढंग का दिखाई देता है। तुम्हारा वेदाध्ययन और शांत स्वभाव लोगों को दिखाने के लिए पाखंड मात्र है। राजन नरश्रेष्ठ, यदि तुम धर्मनिष्ठ हो तो यह छद्म छद्म छोड़कर क्षत्रिय धर्म का आश्रय ले उसी के अनुसार सब कार्य करो। भरत श्रेष्ठ, अपने बाहुबल से इस पृथ्वी का राज्य प्राप्त करके तुम ब्राह्मणों को दान दो और पितरों से उनका यथोचित भाग अर्पण करो। तुम्हारी माता वर्षों से कष्ट भोग रही है, अतः माता के हित में तत्पर हो, उसके आँसू पोछो और युद्ध में विजय प्राप्त करके परम सम्मान के भागी बनो। तुमने केवल पाँच गाँव मांगे थे, परंतु हमने प्रयत्न पूर्वक तुम्हारी वह मांग इसलिए ठुकरा दी है कि पांडवों को किसी प्रकार कुपित करें, जिससे संग्राम भूमि में उनके साथ युद्ध करने के लिए अवसर प्राप्त हो। तुम्हारे लिए ही मैंने दुष्टात्मा विदुर का परित्याग कर दिया है। लाक्षागृह में अपने जलाए जाने की घटना का स्मरण करो और अब से भी मर्द बन जाओ। तो आपने देखा कैसे दुर्योधन उनको महाराज युधिष्ठिर को आक्षेप पूर्ण वचन एक कहानी के माध्यम से कहते हैं। धन्यवाद।